तो अभी हमारे बीच हैं पारस गुट nawada जिला के प्रवक्ता, जिला प्रवक्ता मुन्ना जी। इनसे तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। पहले हम इनसे ले लेंगे, चूँकि अभी मुख्यमंत्री जी, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी यात्रा पर निकले हैं, प्रशांत किशोर यात्रा पर, तो मतलब तमाम नेता अभी जन यात्रा कर रहे हैं, लोगों के बीच में जा रहे हैं। इन सब चीज़ों को कैसे देखते हैं और आने वाला समय जो है 2024 का लोकसभा चुनाव, उसको कैसे देखते हैं, तमाम चीज़ों पर हम इनसे चाहेंगे अपना विचार दें।
सबसे पहले हम अपनी तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से नए वर्ष की शुभकामनाएं Magahi Awazz को मैं देता हूं और साथ ही साथ पूरे nawada जिला के आम जनमानस को शुभकामना और मंगल कामना करता हूं। जहां तक यात्राओं का सवाल है, यह राजनीति से प्रेरित है, इसलिए कि अब चुनाव का माहौल है। 2024 का आगाज हो चुका है। 2024 के चुनाव की प्राण प्रतिष्ठा जो है तेईस से ही रखी जा रही है, की जा रही है। और हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी जो सुशासन के लिए अपने आप को लोगों के बीच में जाना और मानने के लिए बाध्य किए, लेकिन मैं बता देना चाहता हूं कि ये सुशासन सिर्फ एक प्रोपगंडा है, वस्तु स्थिति से कोई लेना देना नहीं है।
मतलब सुशासन बिहार में अभी नहीं है, ये कहना चाह रहे हैं आप?
जी नहीं, सुशासन इसलिए नहीं है कि आप अपराध का जो रिकॉर्ड है और इनके जो दल बदलू का जो चरित्र है, ये दोनों से सबसे पहले कि जनता जो है मर्माहत हो चुकी है। इन्होंने जनता का मत लेकर और बार-बार अपनी कुर्सी की सुरक्षा के लिए इन्होंने गठबंधन का बदलाव किया और, और इससे जो सबसे बड़ा दुष्प्रभाव पड़ा वो प्रशासन के लोगों पर पड़ा, वह निरंकुश हो गए।
आ, एक नया साल का आगाज हो चुका है 2023, एक साल प्लस और बचा है आपके nawada के वर्तमान सांसद महोदय जो चंदन सिंह जी हैं, क्या लगता है कि एक साल में क्या-क्या सौगात आप लोग देने वाले हैं nawada के लिए?
जी, बहुत ही बेहतर प्रश्न है। मैं सबसे पहले आपके माध्यम से मैं nawada की जनता को यह बताना चाहता हूं कि जितने भी प्रखंड हैं nawada में, वह nawada लोकसभा में कोई ऐसा प्रखंड नहीं है जहां की सांसद महोदय के द्वारा विकास का कार्य नहीं किया जा रहा है, हर जगह किया जा रहा है। और अगर किसी को यकीन नहीं है तो प्रखंड, हर प्रखंड का दौरा कर लें और करने के बाद वह खुद यह महसूस करेंगे कि हर जगह उनका काम जो है वो सुचारू रूप से चल रहा है या प्रक्रिया में है।
आपको बता दें कि nawada सदर अस्पताल का सबसे ज़्यादा अगर मतलब कि निगेटिव दिखाने का काम किया तो Magahi Awazz, और आप लोग देखे भी। हालांकि अभी सदर अस्पताल का स्थिति कुछ सुधार पर है, वहाँ पार्क बन गया, हर्बल पार्क बना है, प्रसूति वार्ड बना है और लाइट बत्ती से पूरी तरह से दिख रहा है और काम जोड़ों पर है, लेकिन उसमें और सुधार का ज़रूरत है। दूसरा चीज़, यहाँ जाम से लोग परेशान रहते हैं, ओवर ब्रिज रेलवे गुमटी तर वो भी पास हुआ है। तो ये दो चीज़ को कितना जल्दी मतलब आप लोग पूरी तरह से nawada जिला की जनता को सौगात देंगे?
जैसा पत्रकार महोदय आपको मालूम है कि हमारे माननीय सांसद चंदन सिंह जी ने सांसद में जाकर, लोकसभा में जाकर इन्होंने अपनी आवाज़ को रखा है और साफ शब्दों में कहा है कि हमारी जो कार्यपालिका है वह एक तरह से निरंकुश है और हम जनप्रतिनिधियों को वह बार्गेनिंग करता है, कभी उस ऑफिस, कभी उस ऑफिस, कभी इस टेबल, कभी उस टेबल पर, इस तरह से वह हमारे जनप्रतिनिधि को बरगलाने का काम करता है। जबकि कई बार उन्होंने ओवर रेलवे ओवर ब्रिज के लिए या खुद हर बड़े अफसर से मुलाकात करते हैं, निवेदन करते हैं। सबसे बड़ी बात है कि हमारे महोदय किसी भी अफसर से अगर बात करते हैं तो आदेश नहीं देते हैं, वह निवेदन करते हैं कि हमारा और हमारी जनता का जो अधिकार है, जो कार्य है, जिस कार्य को हमने ज़मीन पर लाने का अथक प्रयास किया है, उसमें आप सहयोग करके यथासंभव समय के साथ आप उसका निष्पादन करें। लेकिन हमें ऐसा लगता है कि बिहार की सरकार जो गठबंधन बदली है, उसके बाद उन्होंने अपने कर्मचारियों को, कार्यपालिका को, उन्होंने कहीं न कहीं ईर्ष्यावश वह एनडीए गठबंधन के जो भी प्रतिनिधि हैं, जनप्रतिनिधि हैं, उनके कार्य को शिथिल करने के लिए, रोकने के लिए वह सरकार अपने कार्यपालिका को दिशा निर्देश दे रखी है। तब तो लाचार होकर उन्हें सदन में अपनी बात को रखने के लिए लाचार होना पड़ा और उठाना पड़ा।
तो आने वाला समय में मतलब रेलवे गुमटी ओवर ब्रिज और सदर अस्पताल में सुधार और दिखेगा, है ना?
जी बेशक, आप देखे होंगे कि शाम के वक्त जाइए तो पूरा सदर अस्पताल जो है वो डिजिटल हो चुका है और जाने के साथ ही आपको लगेगा कि ये पुरानी nawada में नहीं, न्यू nawada में हम प्रवेश कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और खुद आज अगर प्रवेश कीजिएगा तो सबसे बड़ी बात है कि एक स्वच्छता का जीता जाता प्रमाण आपको दिखाई पड़ेगा कि नरेंद्र मोदी जी का जो स्वच्छता अभियान था आज nawada में वो आम जनमानस तक पहुंच चुका है।
ये थे nawada जिला पारस गुट के जिला प्रवक्ता मुन्ना जी। इनसे तमाम चीज़ों पर बात किए, सदर अस्पताल, रेलवे गुमटी ओवर ब्रिज जाम के समस्या पर बात किए, नया साल में 2023 में क्या क्या काम करने वाले हैं संसद महोदय, उन पर भी मतलब तमाम चीज़ों पर, तमाम बिंदु पर बातचीत हुआ। बातचीत कैसा लगा कमेंट कर कर बताएंगे, Video को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे। आप देख रहे हैं Magahi Awazz, मैं सन्नू, धन्यवाद।